हेलो गाईज और वेलकम बाक टू माई चैनल मैं हुछ सुर्पी इंडियन गरले नियूरोप और आज मैं एक बहुत एक ब्रैंड न्यू सीरीज के साथ आई हूँ लग्जंबर्ग के वीडियोज आप लोगोंने खूप सारे पसंद करें तो मैंने सोचा कि मैं लग्जंबर्ग के बारे में आपके साथ आठ से दस वीडियोज शेयर करूँ जिसमें आपको लग्जंबर्ग के वाई में सारी इंफोमेशन आज है जैसे कि लग्जंबर्ग की सैलरीज कितनी होती है in general Luxembourg City या Luxembourg Country जो है वो कैसी है और इसमें कौन सी Languages बोली जाती है या कौन से ऐसे Do's है या Don'ts है वो आपको जानने चाहिए Expenses कितने हैं, Rents कितने होते हैं in general वहाँ का Culture कैसा होता है वो सारे वीडियो जो है वो इस Series में आएंगे पर यह जो पहला वीडियो है यह बहुत important वीडियो है क्योंकि इसमें हम बात करेंगे लगजंबर्ग के बारे में तो आपको बहुत सारी ऐसी खटी मीटी बाते जो है वो पदा चलेगी इस वीडियो में वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक काफी अच्छी नियूज है जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ मैंने एक Secure a Job in Luxembourg के एक कोर्स बनाया है जो कि काफी कम प्राइस पे मैं सेल कर रही हूं फोर सम यूजर्स अगर आप seriously interested हो तो वो कोर्स देख सकते हो क्योंकि उसमें मैंने resume format, CV format, कहां पर apply करना है, कैसे apply करना है, कौन सी tips है, कौन सी industry में जो है वो best jobs वहाँ पर offer होती है, वो सारी चीज़ें share कर रही है वो जो link है वो description box पे है, तो जरूर चेक आउट करना, क्योंकि वो help करेगा अगर आपको seriously move करना है Luxembourg में पहले कुछ users, like 100 users को मैं 50% off दे रही हूं, तो वो जरूर देखो course की link जो है वो description में, अब video स्टार्ट करते हैं Part 1 ये है कि Luxembourg and what makes Luxembourg unique Luxembourg क्यों एक unique country है और अभी तक हम लोगों ने Luxembourg के बारे में नहीं सोचा सबसे अची बात ये है कि 2030 तक Luxembourg के पास बहुत सारी jobs available होगी इस article के हिसाब से So that means कि लोग जो हैं वो move करेंगे, expats Already आसपास की countries के लोग move करते हैं वहाँ पर जैसे Belgium के, France के, even Germany के क्योंकि salaries जो होते हैं Europe के अंदर अगर हम बात करें तो सबसे अच्छी salaries होती हैं Luxembourg की तो इसी के बारे में हम बात करते हैं पूरा point to point कि Luxembourg जो है क्यों एक unique country है और अगर आप भी सोच रहे हैं कि job के लिए इस country में जाया जाये तो वो आपके लिए easy process कैसे होगी ये पूरी series में आपको वो ही देखने मिलेगा सबसे main और खासियत ये है कि इस country की European पूरी salaries में अगर बात करें तो number one salary है in fact अगर हम US और Switzerland से भी बात करें तो Luxembourg की जो है वो second best salaries में से एक आती है first जो है वो Switzerland सबसे जादा average salary offer करता है and second is Luxembourg तो हम बोलते हैं कि US में जो है वो बहुत जादा salaries offer होती है पट Luxembourg की salary जो है वो US से भी जादा है तो आपको बहुत ही अच्छी चीज हो जाती है बहुत जादा expensive भी है इसी कारण पर बहुत ही beautiful country है और आस पास की जो countries है neighboring countries within Europe वो भी काफी सुंदर है जिसमें आप ग्रूम सकते हैं The other important point is कि Luxembourg की world best lifestyle है हम जब किसी country में move करते हैं तो lifestyle के लिए ही move करते हैं हमें a quality life के लिए, a peaceful environment के लिए हम अपनी country छोड़के दूसरी country में move करते हैं Other than that, Europe के एकदम heart में situated है तो Europe में भी आप लोग जो है आराम से घूम सकते हो अगर आपको यहाँ का work permit मिल जाता है या यहाँ पर job मिल जाती है तो एक important बात यह है कि Luxembourg में जो है वो तीन official language है that means French, Luxembourgish और German but यहाँ पर English भी काफी जादा बोली जाती है क्योंकि यहाँ के लोग जो है वो बहुत सारी language जानते है अगर आपको job किसी specific domain में चाहिए अगर आप IT profession में है तो English के basis पर आपको job मिल जाएग but other than that अगर आप किसी और profession में है जैसे nursing area हो गई यह service industry में हो गया तो उसमें अगर आपको French आती है अगर आप French सीख लेते हैं तो यह आपके लिए advantage होगा job पाने के लिए तो यह भी एक important tip है और हाँ course की link जो है वो description पे है तो वो check out करना मत भूलना Luxembourg जो है वो European Union का part है euro जो है इसकी currency है और neighboring countries तो मैंने आपको बताई दी the best thing is percentage of expats जो है वो यहाँ पर बहुत जादा है तो आपको आपके जैसे लोग मिल जाएंगी तो आपको ऐसा left out जैसा feel नहीं होगा जैसे जर्मनी में हम लोगों को होता है एक और unique बात अब हम salary के बारे में बात करते को कि मैंने काफी बार salaries का जो है वो जिक्र किया तो मैं आपको एक average salary बता देती हूँ average salary यहाँ की 4100 euros per month अगर आप into 85 कर दो तो आपको पता चल जाएगा around 380,000 के लगभग लगभग monthly salary है यहाँ पर अगर हम सारे European देश की बात करें तो on and average वहाँ की जो average salary है वो 2791 है तो वो जो लगभग की salary है वो काफी जादा है बाकी सारी European countries से जो काफी unique बना देती है इस country को और हाँ, best part यह है कि इस country में अभी के time पर move करना बहुत ही easy है क्योंकि यहाँ पर labor shortage है और हाँ, Switzerland भी one of the best salary offer करती है पर Switzerland में move करना जो है वो next to impossible है बट इस country like Luxembourg में इतना difficult नहीं है अब हम बात करते हैं housing की, renting की और expenses उसमें कितने लगते हैं salaries तो हो गई पर expenses भी of course क्योंकि expensive है तो यहाँ पर on an average अगर हम 70 to 80 quadratmeter का घर देखें तो वो around 2500 से 3000 euros Luxembourgish city जो है उसमें आएगा अगर आप थोड़े आउचर में देखते हो तो 200 से 300 euros जो है वो थोड़े से कम होंगे और यहाँ पर जो apartments हैं वो काफी ज़ादा costly होते हैं मैंने अपने एक इनकी जो immobilion website है उस पर search किया and I figure it out कि काफी सारे like 3500 even 4000 euros तक के घर जो है वो यहाँ पर available है वो भी दो rooms apartment के तो दो rooms apartment का आप कम से कम भी खर्चा माल लो to 2500 से 3500 euros तक पका लगेगा इसके अलावा यहाँ पर क्या-क्या available होता है like short term जो renting options है वो available होते है furnish options like अगर आपको पूरा furnish apartment लेना है तो वो available होता है थोड़ा rents उसके ज़ादा होते हैं प्लस अगर आपको shared apartment लेना होता है अगर आप student है तो वो भी आपको मिलते हैं अगर आप study in Luxembourg वो भी private university में tuition fees free देखना चाते हैं तो यह video जो है वो ज़रूर देखना अब हम बात करते हैं कि how is Luxembourg city city कैसा है city का culture कैसा है बहुत ही ज़ादा modern culture है actually यह जो country है वो बहुत ज़ादा traditional है बट अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो आपको बहुत ही ज़ादा यहाँ पर दिखेगा modern culture of course because बहार के लोग बहुत ज़ादा है तो इसे modern बना देता है इसके अलावा काफी सुन्दर सुन्दर यहाँ पर streets होगी shopping areas होंगे काफी सारे expensive brands होंगे क्योंकि मैंने आपको बताया बहुत lifestyle यहाँ पर अच्छी है और अमीर लोग रहते हैं तो वो होगा plus सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर expenses अगर हम transportation की बात करें तो कुछ भी नहीं होता क्योंकि जो public transportation होता है वो सबके लिए free होता है सिर्फ जो लोग रहते हैं उनके लिए नहीं इवन जो लोग बहार के लोग like travel जो लोग करते हैं उनके लिए भी तो यह भी कमाल की बात है but as in general अगर Luxembourg city की बात करें तो यह काफी beautiful बहुत ही सुन्दर सुन्दर इसमें streets हैं काफी जादा अगर आप कहीं पर जाओगे तो काफी सारा आपको वहां का culture देखने को मिलेगा काफी सारे छोटे-छोटे markets लगे रहते हैं जो आप देख सकते हैं उनके culture को अब हमने बात कर ली कि कैसी है city पर हम as a couple का expenses कितना होता है वो बात करते हैं तो जैसा कि मैंने आपको rent बोला कि 2500 से 3500 euros तक आपका rent पकाल लगेगा इसके अलावा on average जो electricity यहां पर लोग खर्च करते हैं वो 330 euros तक करते हैं monthly तो वो तो है यह other expenses जैसे internet हो गया बाकी सारी चीज़ें हो गई वो भी जो है वो 100 euros तक लग जाता है और हाँ यहां पर food भी जो है वो बहुत expenses है तो 700 से 900 euros जो है वो खर्चा है grocery का और food का अगर आप ऐसे couple यहां पर आते हैं तो हम देखा जाए तो अगर आप expenses देख लो तो expenses जो है वो पूरा calculate कर ले हम तो 3000 से 4000 euros तक का जो है वो आपका couple का monthly यहां पर expenses होगा salaries already मैंने आपको बता दी है अब हम आते हैं फिर से city पर तो city में जो है वो बहुत ही ज़्यादा bike friendly city है तो अगर आपको bike ride करना है तो आप easily वहां पर कर सकते हैं coffee culture वहां पर बहुत अच्छा है काफी expensive restaurants है और affordable restaurants भी हैं तो अगर हम meal out की बात करें तो on an average एक जन का जो खर्चा है वो 12 euros से 20 euros तक हो जाता है तो अब उसको calculate कर सकते हो कि इतना तो आपको करना ही पड़ेगा इसके अलावा अगर अगर बीयर की कॉस्ट की बात करें रस्टोरेंट में तो इस फाइव यूरो के लगभग होता है कोई भी खर्चा नहीं करना पड़ता है कोई भी बिमारी का तो वो सही है अगर आप प्राइवेट इंशुरेंस लेते हैं तो उसके बहुत सारे अलग आप्शन से आपकोर्स वो costly पड़ता है पर अगर आप ऐज जो है वो employer पे करता है हाफ आप पे करते हो उसमें सब कुछ जो है वो cover होता है यहां का health system जो है वो one of the best system अब एक important बात जब हम move करते हैं तो आपकोर्स हमें लगता है कि बच्चे जो है वो English सीखें यहां पर बहुत सारी different languages बोली जाती है अगर आपको international school में अपने बच्चों को admission करवाना है तो इसका खर्चा जो है वो per year का around 15,000 euros है तो that thing also you can consider क्योंकि वो हम Germany में रहते हैं तो वो भी हम consider करते हैं कि जब तारा थोड़ी बड़ी हो जाएगी तो international schools का खर्चा कितना होगा क्योंकि of course हमें उसे English जो है वो जरूरी होगा आगे की life के लिए it's very important कि English आना चाहिए अब हम करते हैं Texas कि यहां पर आपको maximum Texas जो है वो 0-42% देने होते हैं और जो 42% है वो लोग पे करते हैं जिनकी salary around 2000K euros से भी जादा होती है तो काफी कम Texas है यहां पर कंपे और जो other European countries as a job आपके लिए कांसी opportunities बन सकती है सबसे पहले तो वो please link फिर से जाएए क्योंकि उसमें मैंने का काफी सारे formats share करे हैं website link share करी है और काफी सारे important tips जो आप रीट करोगे तो आपको पता चलेगा प्लस आप videos भी जो YouTube में videos हैं वो भी consider कर सकते हैं but as a English speaking teacher की job requirement यहां easily मिल सकती है अगर आप IT profession में हो software field में हो काफी मिल सकती है एक interesting बात यह है कि within Luxembourg City में जो है वो around 100 से भी अच्छा area माना जा सकता है तो अगर आप banking and finance sector में हो तो यह one of the best location होगी आपके लिए क्योंकि मैंने आपको बताया एक छोटी सी city में around 100 से भी जादा bank होना that means उस जगे पर jobs requirement काफी होगी तो इन fields में हो तो definitely आपको हमारा course जो है वो देखना चाहिए और tips follow करके apply करना चाहि जो भी अगर आपको जाननी है तो और क्यों लगजंबग एक unique country है और क्यों इस time पर आपको jobs apply करनी है jobs apply करनी चाहिए क्योंकि of course मैंने जैसे बोला labor shortage के कारण यहां पर काफी सारे लोगों को बुलाया जाता है मैंने आपको already बताया कि finance और banking में यह काफी अच्छी जगे है इसके अलावा अगर आप retail, manufacturing, construction areas में हो और IT sector में हो तो भी यह destination है यह आपके लिए one of the best destination में से एक है तो जल्दी से job apply करो link जो है वो नीचे है resume में बनाओ अपना optimize करो सारे channels अपना CV बनाओ और उनको भेजो recruiter को और आपकी जो भी experiences है वो comment section में share करो क्योंकि मैं आपकी help क करोंगी इस particular series में आप अगर लगजंबग मूव करना चाहते हो तो already अगर आप लगजंबग में रह रहे हो और आपको कोई important information share करनी है लगजंबग के बारे में यह आपका experience share करना है तो आप हमें comment share कर सकते हो या फिर आप हमें Instagram पे contact कर सकते हो हम आपसे बहुत ही जल्दी करेंगे और हाँ एक important बात अगर आपको किसी country में move करना है तो उसको unique आपके लिए वो unique हो उसके लिए कौन से important criteria होते हैं वो जरू comment section में comment करना और of course आपका profession क्या है आप किस profession के हो year of experience कितना है और आप किस country में move करना चाहते हैं अगर आप लगजंबग में move करना चाहते है तो वो जरूर शेर करना क्योंकि वो मुझे help करेगा आगे के कुछ important जो है वो वीडियो बनाने के लिए plus आप से important information share करने के लिए hope you like this video do not forget to like share and subscribe और बहुत ही जल्दी मिलते हैं next video में about लगजंबग इससे पहले अगर आपको कुछ भी दिमाग में आ रहा है कि this can be the next video तो comment below